Very good morning class. How are you all? Students, take out your Hindi book, open page number 45, chapter 7, Shivaji. इस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था कि शिवाजी किस तरीके से कल्याण प्रांत पर विजय प्राप्त करते हैं, शिवाजी की सेना कितनी बलशाली है और मोनोपरांत और शिवाजी के बीच क्या बात होती है। उसके बाद में हमने देखा कि सोनदेव ने कल्याण प्रांत की पुत्रवधु को अपने साथ में बंधक बनाकर ले आए थे और उसके बाद शिवाजी ने उनको किस तरीके से डांटा था, फटकार लगाई थी और बाद में सोनदेव ने शिवाजी के कहने पर उनको सम्मान पूर्वक वापस भेजा था। आइए देखते हैं कि अब इसमें हमें कॉपी वर्क में क्या करना है। कॉपी वर्क में बच्चों सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आपको शब्दार्थ लिखने हैं, तो शब्दार्थ के लिए सबसे पहले आप डालेंगे चैप्टर नंबर, चैप्टर नेम, उसके बाद में आप लिखेंगे इसके शब्दार्थ। नेक्स्ट आपको करना है प्रश्न प्रश्न उत्तर, तो आप डालेंगे निम्न नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। शब्दार्थ के ठीक नीचे आप लिखेंगे नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला क्वेश्चन है आपका, शिवाजी की प्रसन्नता का कारण क्या था? शिवाजी की प्रसन्नता का कारण यह था कि कल्याण प्रांत पर उनका परचम लहरा रहा था। ठीक है, क्योंकि वो कल्याण प्रांत को विजय करके आए थे इसीलिए वो खुश थे। स्त्रियों के प्रति शिवाजी का विचार, स्त्रियों के प्रति शिवाजी के विचार कैसे थे? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, शिवाजी स्त्रियों को अपनी माता के समान समझते थे। ठीक है, स्त्रियों के प्रति उनके विचार कैसे थे? वो हर स्त्री को अपनी माता के समान मानते थे। नेक्स्ट है आपका, शिवाजी के सूबेदार ने शिवाजी ने सूबेदार की पुत्रवधू के साथ क्या किया था? तो शिवाजी के सूबेदार ने पुत्रवधू को बंधक बनाकर ले आए थे। ठीक है, उन्होंने क्या किया था? पुत्रवधू को बंधक बनाकर उनको लेते आए थे। अहमद कौन था? अहमद कल्याण प्रांत का सूबेदार था। पूर्ण विराम। इतना आपको आपकी कॉपी में लिखना है। नेक्स्ट इसके बाद में बुक वर्क मैंने आपको ऑलरेडी आपके इससे पहले वाले वीडियो में करा लिया है। जिन्होंने ना किया हो वो tick the correct options, fill in the blanks यहाँ से देख करके कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। इसी के साथ आपका चैप्टर सेवन शिवाजी फिनिश होता है। कल हम नए चैप्टर के साथ में फिर वीडियो में आए मिलेंगे। Thank you, have a nice day.